पूर्ण मंत्री एमम कांग्रेश लेता कर्ण चोदरी ने गटपंदन सरकार पर बड़ा हमला बोला। कर्ण चोदरी ने कहा कि आज हर्याना में भाजबास सरकार की नाकामी से गुंडा राज है। और अब गटपंदन सरकार में तो केवल लूट ही होगी। उन्होंने कहा कि आज गुंडे लोग रोजगार की लगत में गलत फाइदा उठा रहे हैं। क्योंकि वे जानते हैं कि समाज में बेरोजगारी कापी बड़ गई हैं। उन्होंने गटपंदन सरकार को दो अलग अलग विचार धाराओं का गटपंदन बताया और कहा कि ये गटपंदन सत्ता सुक के लिए हुआ है। नहीं तो जनता ने भाजपा के खिलाव मत दिया था। ताकि जनता को इनकी असलियत का पता चल सके। वें किसानों के मुद्दों पर बोलते हुए करिंट चोदरी ने कहा कि कहने को भाजपा सरकार 2022 तक किसानों की आए दुगनी करने की बात करती है। लेकिन मंडियों में किसानों की फसले समर्थन मुल्य पर नहीं बिख रही। उन्होंने आरोप लगाया कि किसान पराली जलाते हैं तो परदूशन होता है। जब कि पराली से नामातर परदूशन होता है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट के निर्देश दिये हैं कि किसानों को प्रती कुईंटल पराली परबंदन के लिए सो रुपे दिये जाएं। सरकार इन निर्देशों की पाल ना करें उन्होंने कहा कि पराली बार बार नहीं जलाई बज जाती बल्कि एक महिने में कम से कम परदुशन होता है वह उन्होंने कहा कि किसानों के उपकरणों पर भी जी अश्टी लगा दी गए वह किस दिन पहले लोहारो से भाजपा विधायक जेपी दलाल द्वारा करमचारियों को धमकाने पर बोलते हुए कि उन्चोदरी ने कहा कि पिचेतर पार जैसा अहंकार है पर राजा और रंग का मत एक समान होता है जनता जब जानती है और दूद का दूद और पानी का पानी खरती है जल्द ही इन्हें जेपी दलाल का भी समझा जाएगा इनके साथ ही उन्होंने करमचारियों की रेटायर्मेंट पिच्पन साल करने की गलत बताया और आयोधा मामले पर आये सुप्रेम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया पलपल भीवानी से अमन शर्मा की विशेश रिपोर्ट किसान जो है उसका अलग दुरे हाल हो रहे हैं कहते हैं 2022 सर्क किसान की आयू दुगनी करेंगी मैं इन से पूछना चाहते ही हूँ और इनका यह जोआप दें कि आप दुगनी किस तरह से करेंगी खोकले नारे हमने आपके पदेरे सुन लिए खोकली बाते हैं आपकी बहुत सुन लिए तो चत्तरपार का नारा भी दिया था आप जो आज जो है बाजरा जो है उसकी खरीद बंद कर दीगे इस पूरी तरह कहते हैं एक एक दाना जो है जो है दोनों गडबंदन कि यह जो दोनों ने गडबंदन करा है जचपाने और भी लिए भी ने कुछ दिन पहले मैं पढ़ रहे थी कि मंडियों के अंदर खूंक के आएं और बोले कि एक एक दाने की खरीद होगी तो आज मैं पूछना चाहती हो कि वो एक एक दाने की खरीद की बात आपने कई आज बाजरे की जो खरीद है वो प्रयात मात्रा हमें हमारे को जो पानी मिलना चाहिए वो पानी आपने हमारा काटके रख दी हमारे साथ हो सोतेला वेवार यू करा जाना और साथ की साथ किसान के ओपर जो है जी एस्टी लगा दी है पहली बार यह हुआ है कि किसानों के अपकरनों के ओपर जी एस्टी इसमें कोई शक्ती बात नहीं है गास चिंबर बन गया ये भी बात लेकिन खाली पराली जलाने से तो खाली 16-17% जो है वह पराली से होता है और उसको रोग थाम करने के लिए पिछले 5 साल के अंदर मैंने बहुत सारी सुझाव रखे थे इस बारी वी विदानसवा के अंदर मेरे अच्छाव रखें किसान को दो जिसके ओपर मोहर सुप्रीम को टने लगाई है यह मेरे सुझाव बहुत पहले से बोलती आरी है वे बिदान सबा में भी मैंने यही सुझाव रखा लगा लगा यह मेरे सुझाव रखें किसानों को 100 रुपे प्रती विच्छा के तोर पर मुदा दिया तया जै कि यह लिखा निखा लिखा लोगा है अब सुप्रीम कोड ने पतकार लगा है अब इसके ओपर लिखा पूरी तरह से खतम हो जाती है हमारा कृषी अडार प्रदेश है हमारा कृषी जो है वो खतम हो चुका है हमारे नौ जमान रोजगार जो है वे बेरोजगार है इतनी चरंग सीमा पर आ गिए है यह सरकार जो है किस तरह से चलेगी जलने वाला काम तो है निए तो फिर तो खुले आम होगा लुटाई होगी आप जानते हो तो सरकार चलने वाला सोदा था है निए बिलकल कॉंगर्स ने पुरिप इपाइट ही तरह हम शुरूर से तयार थे जिए रहा हम बैठेगे और विपक्ष की साठात महाथ भूमेका पूरी तरह से आपए होगी कांगर्स की ने भी रएड़ लोग कॉंगर्स को जटानाचान थे ते ते उने पूए शकी बात निए और लोगों ने वहाँ पर वोट लेवी बीजेपी के विरुद में और फिर उसके साथ जा के गट बंदन कर दिया वो बात और है क्योंके सत्ता भोगने के लिए करा है ये काम लेकिन लोगों का बत जो है वो बीजेपी के खिलाव इसमें कोई दुराईटी बात थी और वो इसने खिलाव था क्योंके पांच साल में 154 वाइदे जो करे थे वो एक वाइदा भी पूरा नी करे और अब 260 वाइदे उपर और कर दी है जजपा के अलागे बड़े बड़े मोटे बाइदे वाइने हैं जैसे किसान का करजा माफी 11,000 रुपे बेरोदगारी मुटा ये सारे के सारे कब शुरू करेंगे गवर्णर के अबिवाशन के अंदर को इनों ने कुछ पताया निए तो जाते हैं कि पांच साल निगालें ताके लोगों को पता जले इनकी असलियत इस बारी आने वाले समय में इसकार बनाईगी और प्रदेश के सारे के सारे करेंगी और एक सुसाषित प्रदेश भर्याना को जब हमारा मुटा है तो पांच से पंदरा तक ये पूरा A.I.C.T. की तरफ से प्रोग्राम किया गया था और एक प्रदेश के अंदर होना थामी जो छोड़ के बनागी उसकार के सारे करा गया है तो कि उसका एक हमुद्दा जो है वो RCEP ये ट्रेट एग्रिमेंट है जो ट्रेट एग्रिमेंट अधर के अंदर सरकार जो है मोदी जी साइन करने जा रही है जिसके जरिए सारी डंपिंग जो है चाइनीज गुड्स की हमारे देश के अंदर आ गया है और हमारे जो छोटा बढ़ी जो है जो हिए बिल्कुल ही पिट जाता खतम हो जाता पिछली रुस के अंदर बड़ी जो शोट सेखी कोई चैनीज गुड्स का भईश कारो ये करो वो करो लेकिन इस एग्रिमेंट के जरिए वो ही सारे के सारे गुड्स हमारे जो है डंपोती तो इसके ते रुद तो प्रेफर कर ली है जब इनोंने इन भी खतम कर ली है तो फिर अविसे लुद्ट की है को बाद की जब रहने इनको कि उचाज हो जाए है और के इसने हैं उसके बाद और समझ आगी इनकों कि यह गलत काम करने जारे है तो इन्होंने पहले ही खतम कर गिए इस कारण जो है इस कारण जो है समित कारण के सुप्रीम कोट का बहुत अच्छा फैसला दिया है और रामलाला को जगा दे दिया है मंदल बनाने की तो वहां कोज़ा बनाने के सुप्रीम कोट का मैं जो पीद का अच्छा गुड़ा है तो रिप आच्छा का फैसला है तो कोज़ा करते है टीछ गात करते है कोई कुछ कर रहा है यह अहंकार जबा जाता है यह जन्ता है यह सब जानती है तो उसका दूस और पानी का पानी कर रहा है और जो मत का अधिकार है वो हरेक का अधिकार है और हरेक का मत उतना ही इंपोर्टन है जो बड़े-बड़े लोगों का समझ यह न उस मत के सामने सारे में लाजी और रंग एक हैं और जो अगर इस तरह की बात करता है तो बड़े इसको भी थामज में आ जाएगी